नमस्कार स्वागत है आपका कमूलिटी राउंड अप में हो नीरज और आज बातचीत होगी कच्छे तेल के बारे में जहां पे एक बार फिर से बड़ी तेजी आने लगी है और उसके पीछे कई कारण है ओपे का भी कारण है और खाड़ी में बढ़ता तनाव भी है का इसको समझेंगे डेटेल में कि क्यों और कितना सीरियस यह हो सकता है दूसरी चीज़ हम लोग बातचीत करेंगे सोने पे जहां पे भी काफी तीजी के संकेत दिख रहे हैं ट्रेशनल मार्केट में धायजा डॉलर के पार हुआ है भारत में भी बढ़ेगा ही तो क्या ये सोना खर है जितनी की हमें जरूरत होती है जितना हमारा टार्गेट होता है इन सब विस्तार से आज हम बातचीत करेंगे बातचीत किसके साथ होगी तो हमेशा की तरह एनर्जेग्स पर्ट तनीजा जिमासात हैं जो जीओ पॉलिटिक्स भी समझाएंगे और कुरूर की बारे बीठा साथी मुतिलार उस्वाल फेंसा सर्विसेस के एडियक्टर किशोर नार ने जमाय साथ हैं और प्रो इंटेलिक्रेट सर्विसेस के फाउंडर दिनेश सुमानी याप सबसे बातचीत होगी हो ब्रेक के बाद हम बातचीत करेंगे फॉर्मा यूनिर अग्रिकल्चर सेकरेटरी स सिराज हुसाइन से बुआई के बारे में तो चलिए पहले बातचीत करते हैं तनेजाज से कच्छे तेल और उसके डैनमिक्स के बारे में तनेजाज जी एक बर फिर से क्रूड 82 डॉलर के करीब पहुंच गया है दो चीजेस के बीचे बताई जा रही है एक तो यह कहा जा र ही हो रही है जो कि बड़ी चिंतागी बात एकॉनमी के लिए तो क्या फिर क्रूड में रफ्तार बने ही सब आप कह रहे हैं चुनाओ नहों है इसलिए ज्यादा उपर जाने नहीं देंगे यह जैसा आपने भी कहा नेरज जी दो बड़े पहलूजे सबसे बड़ा यह है कि अभी तक एरान बीजी था क्योंके कैबिनेट फॉर्मिशन होना था वहाँ पे नए विदेश मंतरी आ गए हैं जो नरम विदेश मंतरी पहले के थे उनके जो पद दिया गया था उसको उनसे उसको हटा दिया गया है तो कुल मिलाके तेल का बाजार जगतिये मान रहा है कि वही अब इरान का हमला किसी भी समय हो सकता है और वो शाहिद जबरदस्थ हमला होगा अमरीका कभी ऐसे ही उनका जो है वो अखना है विसलिए उन्होंने वहाँ पे काफी तैयारियां बढ़ा दी है तो अब यह होगा कि कितना बड़ा हमला होता है हजब उसका प्र क्या रि कि चीन के अर्थवस्ता जो है काफी परिशानी में हैं और यह साफ उनको दिख रहा है जिस वहाँ पे जिस तरह का डेटा निकल के आ रहा है और जिस आप से रियल स्टेट से लेकर के और सारे सेक्टर वहाँ परिशानी में हैं तो डिमांड जैसे डीजल का आपने जिक्र क या कुल मिला करके वहाँ डिमांड काफी घटी है लेकिन तूसरी जो चिंता का विश्य है वो आया है अमेरिका की अर्थिवस्ता को लेकर जो जॉब डेटा निकल करके आए हैं और अर्थिवस्ता कुल मिला के बहुत लंबे समय के बाद ऐसा लोग कहने लगे हैं कि अमेरिका में मन्दी आने वाली है और इसको लेकर के बाज़ा काफी परिशान है तेल जगLE जो है वह अमेरिका प्रोडक्शन कट कर देगा आगे चलके ये कुल मिला करके ये तनाव आपको बाजार में दिख रहा है लेकिन मुझे ऐसा लगता है जब तक सारी रियालिटी सामने नहीं आती है खास्तोर से एरान को ले करके तो चीन का तो अभी यही रहे गया सिती अमरीका की सिती यही लेक कोई अज़त तक कि एरान की सिती स्पस्ट नहीं होते हजब ला और इसराइल के लिए होती अभी एकदम कहना मुश्किल लेकिन जैसे मैंने पहले भी कहा था अमेरिकी की रास्पती बिल्कुल पक्का है तेल को वो सस्ता रखने रखेंगे तेल महंगा होता है तो वहाँ पर कामला हैरेज जो है वो चनाव नहीं जीत सकती करम सावी जीतेंगे ये पर पक्का ही हो जाएगा तो कोशिश पूरी अमरेकी सरकार की लेकर ये वो अमरीका नहीं है जो आट साल या दस साल पहले होता था ये कमजोर अमरीका है साओधी अरब ये नहीं सुनता इरान भी नही वाला है? देखिए खाड़ी का अगर आप इत्यास उठाकर के देखें तो लगातार खाड़ी जो है पिछले चालिस साल से वाँ कुछ न कुछ हो रहा है और जो महाल बनाने की कोशिश थी वाँ शांती आ जाए वाँ अमन हो जाए वहाँ पर आप आप ने देखा जो भारत और इसराइल यूरॉप अमेरिका ने मिलके आइमेक की बात करी एकनॉमिक कोरिडर की साओधी अरेविया में र आग लगी रहती है और इस बार जो आग लगी हुई है ये काफी बड़ी है मैंने ये काफी चारों तरफ जो है उसका महाल ऐसा है लेकिन जो चीजे रोक रही है कि एरान इस सिती में नहीं के बहुत बड़ा जवाब दे और उसके जो तो मित्र है रूस और चीन वह भी काफ लेकिन दूसरा क्लारफिकेशन ये चाहिए है मुझे लगता है ना यूद बड़ा होगा ना कोई शानती होगी फिलाल लगता ऐसे कि यही हो आगा बने रहेंगे चीन ने काया कि वो इरान का साथ देगा खैर दूसरा क्लारिफिकेशन ये चाहिए मुझे कि अक्टूबर में रिवी होना शायद अपिक का तो क्या प्रोडक्शन को ले करके फिर से कुछ होगा अगर जो है ये चीन का तो बिल्कुल स्पस्ट है कि चीन से डिमांड पढ़ने वारी नहीं है जो डिमांड बढ़े की आने वाले समय वो भारत है और कुछ हैं देशों से है जो इतनी जादा नहीं होगी कि ओपक को तसलिय हो जाए और अमरीका के अगर ये खबरें जो अब नई शुरू ही है पिसले 48 गंटे के अंदर के रिसेशन आ रहा है अमरीका मंदी की तरफ जा रहा थी ये तो ओपक को परिशान करेगा इसका मतलब ही हुआ है कि जो डिमांड और घटेगी डिमांड घटेगी मतलब एक कीमते घटेगी तो ओपक कुछ ना कुछ तो करेगा और ओपक जो है वो अगर उसको ड्रास्टिक मेजर लेते हैं तो वो लेगा क्योंकि साओधी अरब खास दोर से जो ओपक का जो एक तरह से पाइलट है उसकी कोशिश है तेल को 90 लेके जाना अगर 90 डॉलर तेल नहीं पहुंसता है और कहीं 80 से नीचे चला जाता है तो साओधी अरब के ये सारे प्लैन एकनॉमिक रिफॉर्म्स टांजिशन एकनॉमिक ट्राजिशन मॉटरनाइज़ेशन वगरा वगरा सब परिशानी में आ जाएंगे और ऐसा होगा तो साओधी अरब के सरकारी परिशानी में आ जाएंगे इसलिए चुनोती बहुत सारी है अगर मंदी की तरफ जाती है अमरीकी अर्थवस्ता और चाइना ओर लेड़ी एक तरीके से मंदी में है तो फिर कुन में लाकर के ओपेक को कुछ ऐसे कतम उठाने पढ़ेंगे जो कई देशों को पसंद ना है लेकिन उनके पास में जड़ता कोई दिकलत नहीं होगा तरजासर बहुत बहुत शुक्रिया वे सारी जानकारी हमें देने के लिए अब किशोर जी के पास सेलते है किशोर जी आपको क्या लगता है क्रूड में क्या हो सकता है जो बने रहेगा थोड़ा बहुत जो वीकेंड में ये काम आएगा बट मुझे लगता है कि यहां पर हाला की जो 6700 का जो कॉल आप्शन है वो थोड़ा पहतर लगता है यहां पर बिकॉस कीपिंग जी जीओ पॉलिटिक्स इंटू को कंसर्ण कि यहां पर कॉल ऑप्शन का बाइंग मैं सजेस्ट करूंगा 60 रुपे के असपास अवेलेबल है 6700 का कॉल 20 रुपे के असपास आप स्टॉप लाज मेंटेन कर सकते हैं 120-140 रुपे के असपास का आपका टार्गेट हो सकता है ओके तो यह कूट पे ले चलते है दिरेज जी कूट पे जिस तरह का महौल बना आपको डिमांड ज्यादा बड़ा कंसर्ण लगता है कि जियो पॉलिटिकल जो प्रीम एड हुआ है सर निशले सर अगर हम देखते है कूट के तो 6080 का लो बना करा मतलब करीब परीब इसमें 600 रुपए का उचाल आ चुका है जबकि युएस में थने जानी भी बताया कि युएस में जो है डिमांड कम है कहना कि भी कोई ऐसे सकारवम संकेत नहीं आ रहा है सिर्फ मिडलीस टेंशन से ये प्रीम एड हुआ है तो मुझे लगता है अगर वो टेंशन के इनके इस होता है तो सबसे ज़ादा प्रभाव कुड में गिरना चीए यहां से अपसाइड बलने में मुझे लगता है कि 6760 जा सकता है और वहां से दुबारा पैसर 150 के आध पास आ सकता है तो मुझे लगता है कि अपसाइड 50 से 70 रुपिया है और डाउंसाइड यहां से कम सी कम देवसों से 200 रुपिया है कि शोड़ा सवाल क्या ऐसा लगता है कि मालनों कुछ नहीं हुआ खाड़ी देशों में सब शांत हो गया अगर अगर निकाल देते हैं इस पिक्चर में से देना अच्छे डिमांड का कंसर्ण काफी जाद है दोनों यूएस के साइड से और चैना के साइड से भी रिजेशन का जो चिंता है वो बहुत ज़्यादा है वो उसी साब से अगर देखे तो कुरूड का वीक्नेस आना चाहिए बट सिर्फ ये हफ़ते के लिए जब तक ये एरान का जो मामला तोड़ा गरम है तब तक यहां पर थोड़ा से ज़्यादा मंदी नहीं करना चाहिए बहुत ज़्यादा तीजी का उमीद नहीं है बट मार्केट बने रहेगा इसलिए में कॉल ऑप्शन का तरीके से इसको ट्रेड करना पसंद करूंगा रादर दें डिरेक्ली को इंपको फूचर ले ने इस सच्छे कि हां पर तोड़ा सा सेफ ट्रेड हो सकता है रीटेल इन्वेस्टर्स के लिए कि कॉल के थू करें ज्यादा आसान सरल रहेगा रादर कि आप फूचन जाए कि शोर दरबा आते हैं सोने पर इंटरनेशनल मार्केट में तो ड्हाई जार के ऊपर की क्लोजिंग दी है बढ़ता जा रहा है सोना ड्यूटी कट के बाद यहां पी बढ़ेगा दीरे दीरे तो इंडिया का प्राइस को ज्यादा माहिना ने रखता है और इंडिया के डिमांड बे कुछ खास माहिना ने रखता है ग्लोबल मार्केट से इसाफ से तो अपना तो इंडियन इंवेस्टर्स को यहां पर डेफिनिटली दो दो चीज़े पॉजिटीव हो सकता है आप मारे हाउस कॉल था कि 26 डॉलर 26 डॉलर तक अपसाइड जाएगा वह काफी नजदीक आ चुका है पच्छी सो डॉलर के अपस्तव आई चुके हैं और यहां पर यूएस का फेड कितना जल्दी और कितना जादा रेट कट करेगा वह बहुत ही इंपॉर्टेंट है गोल्ड का से लेके 75 बेसेस पॉइंट्स तक दिसंबर से पहले रेट कट होगा यह मार्केट में री प्राइसिंग हो रहे हैं अगर उससे ज्यादा तीजी से अगर रेट कट होता है तो गोल्ड में यह अपसाइड टागेट्स रिवाइज हो जाएंगे अगर नहीं है थोड़ा इंफ कि रोपी का वीकनेस से वह थोड़ा बहुत लुक्त की इंवेस्टर स्कोड़ करेगा अमरिकावलों ख़रेंश एक पर्सेंट तक काटना पड़ेगा अगर ऑगर एक परसंट हुआ तो यह अभी प्रसेंट प्रीशिंग नहीं है क्या एक परसेंट की प्रीसिंग्या प्चा प्राइजन अल्रेडी है लेकिन 50% आशेंका ये भी जाता जारी कि अप्टेबर में 50 बिसेट पॉइंट कटो सकता है अगर ऐसी सिचुएशन कुछ निर्मान होती है तो मुझे लगता है कि गोल्ड की बढ़ने की स्पीड बाकी अनेमिटल सिल्वर कॉपर सब से जाधा और अगर हम इसको 44 की क्लिप देखते हैं तो नीचे से 66,050 का जो लो बनाता हमासे इसमें 4,000 रुपे की तीजी अल्रेडी आठीकी है 70,640 के लेवल तभी चड़ रहे है अगर 70,500 के आत्वास इंट्राडे में के अगर मिलता है तो मुझे लगता है कि 71,000 का लेवल या कल तक क्रॉस कर सकता है गोल्ड में सिल्वर के मुकाबले स्ट्रेंज बहुत जादा है और बुलिश बैट इसमें अल्रेडी इंक्रीजिंग है तो मुझे लगता है इसमें बायसाइट बने रहना किये रही बाद डिसम्बर के हद तक तो मुझे लगता कि 72,000 के लेवल ये डिसम्बर तक शिर्टा है बड़ा इंटरस्टिंग है इंडियन गोल्ड प्राइस क्या है तीन चीज़ों कॉम्बो है करेंसी, डिउटी और इंटरेंसर प्राइस अब यूएस में रेट कट की बाते हो रही है चाइना में भी बाते होगी पैसे डालने ही पढ़ेंगे अगर ये सब होगा तो गोल्ड भागेगा हाँ बेस मिटल या दूसरे मिटल्स में नर्मी रह सकती है क्योंकि एकॉनमी में अगर रेसेशन रहेगा मंदी रहेगी तो बाकी मिटल ने चाहिए लेकिन गोल्ड की तरफ तो इंफलेशन हेज़ भी होगा अगर करेंसी बहुत फ्रीली पैसे डाला गया सिस्टम में तो ये गोल्ड की तस्वीर है लेकिन ओपन है अभी भी कुछ भी कभी भी बदल सकता है बहुत बहुत शुक्रिया किशोर जी आपका भी और दिने सर आपका भी हमाज साथ जुनने के लिए बातचीत करने के लिए तो गोल्ड और कुरूट पर ये है नजरी अगर आप ट्रेडर है या इन्वेस्टर है तो आपको उसी साथ से अपनी स्टेटजी बनानी चाहिए छोटा सा एक ब्रेक लेंगे है ब्रेक से लोट के आएंगे तो बातचीत करेंगे यह बताईए कि इस समय जो टॉप ट्रेड अगर लेना है तो स्पाइसेज में कहा सबसे बोड़िया ट्रीड विन सकता है मसालों में अगर देखे तो हली एक ऐसा गांटर है जहां पर अवैवल से ब्राय हो चुकी है स्पाइस बढ़कर है लेकि जिसमें केरी फॉरोल स्टॉप काफी कम है तो मुझे ऐसा लगता है कि 16,000 यह मैं अक्टोबर कॉंट्रेक्ट की बात कर रहा हूँ 16,200, 16,250 के आसपास मुझे लगता है कि इसमें खरिदारी की जातकती है 17,300 के लेवल्स हमें एक हफ्ते से 10 दिन के बीतर देखने मिल सकते है 15,700 का इसमें स्टॉप लॉफ मिंटेन करना की है हल्ली अन्य काउंटर के मुकाबले मुझे काफी स्रॉंग लगती है जीरा कमजोर लगता है और धन्यादी कमजोर ही लगता हमें क्या ट्रेट बनेगा इस वक्त किछीत में सर जीरा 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 मुझे लगता है कि 26,200 के आसपास मुझे लगता है कि सेल करना चाहिए 25,200 के लेवल्स डाउनसाइड हमें देखने मिल सकते है और 26,800 का इसी स्टॉप लॉफ मेंटीन क्या जाता है ओके दिने सार बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए चलिए बाजित करते हैं सोईंग के बारे में अच्छी बारी इसकार देश में खरीफ की बॉई ठीक ठाक हो रही है और पिछले साल से कुछ बढ़ की आई है लेकिन आकणों को डेटेल में देखें तो ये सिर्फ एक परसंट बढ़ी लास्ट वियर से हलाकि धान और दलहन की बॉई में थोड़ी ज़्यादा तेजी लेकिन कॉटन में गिरावट पिछले साल से ही नहीं बिल्कि पिछले हफते से एक परसंट बढ़ी है सरकार इस साल ज्यादा उत्पादन की उमीद कर रही है ऐसे में सवाल उठता है क्या ये लक्ष पूरा हो पाएगा और इस बात पर ज़्यादा बातचीत करते हैं मैं साथ पूर विक्रशी सची हो सिराज हुसाइन जी सिरासर बहुत बहुत स्वागत है आपका थोड़ी सी बढ़त के हागड़े तो दिख रहे हैं लेकिन क्या ये सफिशेंट है या सरकार जो टार्गेट लेके चल रही है ज़रूरत के लिए ठीक ठाक है ये देखे इस साल अभी तक जो मांसूम की प्रोग्रेस है वो बहुत अच्छी है और हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि मांसूम का डिस्टिबूशन भी बाई है लाज बहुत अच्छा है सिवाए इसके के पंजाब में बारिश बहुत कम हुई है और पंजाब के जो किसान हैं उनका ज़ाधा पैसा खर्च हो रहा का दीजल में वो द्दा अंडर्ग्राउंड वाटर निकाल रहे हैं अपने रिसोर्सेस को दधा इसलिए।र 하니까 त्जाहिए के वो मुष्किल में हें हर्याना में क्योंक है एक्षिन होने वाले हैे इसलिए हर्याना गवर्मेंट ने थोड़ा सा इंसेंटिव सारे खरीफ किसामों को दिया है लेकिन उसी तरह का इंसेंटिव पंजाब में नहीं गिया गया है और अच्छी बात यह है कि पिछले दो हफ़ते में बिहार बेंगौर वगयरा में भी अच्छी बारिश हुई है तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि फरीफ फसलों का उत्पादन जो गर्वर्मेंट की उमीद है उसके मुदाबिख होगा अच्छा कॉटन मिलें सर गिरावट दिख रही है 9% की किसमें कॉटन का जाहिरा देखिए दान यह असेस करते हैं कि उनको किस फसल के बहतर दाम मिलने की उमीद है तो अगर उनको यह उमीद है कि तूर के और उरत के दाम उनको बहतर मिल सकते हैं क्योंके और टाइम हाई प्राइसेश चल रहे हैं तो इसलिए तूर और उड़ात और मूव में उन्होंने एरिया बढ़ाया है तो यह हम नहीं कह सकते कि किसानों का गलत फैसला है और पिछले कई सालों में हमने देखा कि कॉटन के एक्सपोर्ट भी कम हुए हैं और उसमें और कई तरह की दिकते हैं पेस्ट कंट्रोल पेस्ट नए नए आ रहे हैं और क्योंके जी-एम टेक्नालोजीज में कोई इंवेस्पेंट नहीं हो रहा है गवर्मेंट उसको अलाव नहीं कर रही है इसलिए कोई प्राइवेट कंट्पनी मॉंसेंटो वगरा उसमें इंवेस्पेंट नहीं कर रहे हैं और नए जी-एम प्राड़क्स मार्केट में इंट्रोड्यूस नहीं हो पा रहा है नए जी-एम सीट्स मैं जी-एम को बड़ा विरोध करते है सर स्वदेशी वाले भी है सब लोग किसान भी विचारा डरता है क्या सरकाट ठीक से प्रोमोट नहीं करती क्या जी-एम सीट्स नहीं देखिए ऐसा है कि कई सालों से जी-एम को लेके विबाद बना हुआ है और अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी जो फैसला दिया तो वो एक लार्जर बेंच को रिफर हो गया और उन्होंने कहा कि इसमें गभर्मेंट कोई पलिसी बनाए तो इसमें गभर्मेंट कोई मैं समझता हूँ कि माइं बना नहीं पाई है और अगर कॉटन का भी जो अप्रूवल बाजपई गभर्मेंट में हुआ था उसकी आप हिस्ट्री पढ़े तो वो एक अजीब गरीब हिस्ट्री है बड़ी अच्छी किताब जेनेटिकली मॉडिफाइड डेमोक्रेसी के नाम से पॉब्लिश हुई है उसमें ये दिखाया गया है कि मिनिस्ट्री उफ एंवर्मेंट के दो आफिसर्स ने उसकी पर्मिशन दे दी थी बाजपई गभर्मेंट के टाइम में तो ये एक अभी पॉलिटिकल कंसेंसस नहीं बन पाया है और दस साल से मेज़ॉरिटी गभर्मेंट थी वो भी इस पर कोई फैसला नहीं कर पाई तो अब तो हम समझते हैं कि इसका फैसला और भी मुश्किल होगा अज़र शिरासर एक जिब दाई ये 9,80,000 हेक्टेर पर बुआई हो चुकी है पिछले साल से बढ़के आ रही है अभी और रकबा कवर हो सकता है या भी इसको फाइनल माल लिए जाएगे इतना ही बसादा नहीं होगा देखिए 90 फीसद से ज्यादा एरिया कवरेज हो चुका है जाहिए जब अच्छी बारिश होई है तो किसानों ने अपने जो खेत हैं तेजी के साथ एफिशन्सी के साथ फसल भूई है तो बहुत जाधा इसाफा इसमें नहीं होगा क्योंकि हमारा जो कवरेज है बहुत इंटेसिव फार्मिंग है इंडिया में ज़्धातर राज्यों में ज़्यादार इरियेटटेड एरिया में दो फसल ली जाती है कोई भी सिस्टम जो हमारा है, इस बात पर फोकस कर रहा है कि उतने ही रख्बे में यील्ड बढ़ाई जाए, राधर कि हम रख्बा बढ़ाने पर फोकस कर रहे थे, यील्ड बढ़ाने के लिए क्या उपए कर रहे हैं लोग? नहीं, इसके लिए बहुत सारी गवर्मेंट ने फैसले किये हैं और बहुत सारी से पिछली UPA गवर्मेंट के टाइम से एक प्रोग्राम चल रहा है Bringing Green Revolution to East India क्योंकि Eastern States में राइस की और बागी फसनों की Productivity भी पंजाब बगएरा से तकरीवन आधी है तो ये एक प्रोग्राम चल रहा है और वहां इसका फायदा भी हुआ अगर आप देखें कि मक्का की इल्ड बिहार में बहुत सारी स्टेट से बहतर हो गई है और कई जिनों में तो उनकी इल्ड आठ तन पर हेक्टेर तक आ वही है मक्का की इल्ड और इसमें क्योंकि प्राइवेट सेक्टर ने भी contribute किया है उन्होंने नए नए हाइब्रिट सीड नेकाले है तो आपके सवार का जवाब यह है कि government इस सिल्सिले में कोशा है government ने कोशिश की है और उसके अच्छे नतीजे भी निकले है ओके नतीजे अच्छे निकलना है और करने की जरूरत है शिरासर बहुत शुक्रिया जुडने के लिए शिरासर के मानना है कि पूरा हो जागा टार्गेट है से कोई बहुत चिंदा ही बात नहीं जरूरत के जितनी हमें चीजे चाहिए वो हो जाएंगी और रखबा भी थोड़ा और बढ़ सकता है 90 है 95, 97 तक जा सकता है बहुत शुक्रिया जुडने के लिए तो यह दो आज का कमोर्टी राउंड अप और छोड़ा सा एक ब्रेक और उसके बाद आप देखिए फ्यूचर एक्स्प्रेस झाल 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 झाल